नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। akansha dubey मामले में समर सिंह की गिरफ्तारी हो चुकी है। समर सिंह जिस हालत में मिला आज उसका जिक्र करते हैं। समर सिंह, यूं तो गर्मियों का मौसम चल रहा है, लेकिन समर सिंह को जब पकड़ा गया तो उसने अपना हुलिया बदलने के लिए तमाम पैतरों का इस्तेमाल किया था। गर्मी के मौसम में भी सर्दी के कपड़े पहनते हुए उसे देखा जा सकता है। ब्लू कलर की हुडी पहनी हुई थी जो कि एक गर्म कपड़े के रूप में देखी जा रही है। इसी के साथ समर सिंह ने अपना हुलिया बदलने के लिए दाढ़ी बढ़ा ली, यानी कि अगर आप पहले की तस्वीर से अब की तस्वीर में अगर तुलना की जाए तो समर सिंह को पहचानना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रहा था। इसी के बीच आपको ये भी बताते चले कि समर सिंह यानी कि समरजीत सिंह, ये दो अलग-अलग नाम हैं, शख्स एक ही हैं। ऐसे में ये दावा किया जा रहा है कि समर सिंह जहां छिपा था उसने अपना नाम भी बदला हुआ था। अब लगातार पुलिस उससे पूछताछ कर रही है, लेकिन जो तस्वीरें सामने आई हैं ये हैरान कर देने वाली हैं। समर सिंह ने कैसे इस केस में छुपने के लिए तमाम प-, पैतरों का इस्तेमाल किया। अब पुलिस इससे सवाल पूछ रही है कि आखिर गोरखपुर से गाजियाबाद तक का सफर समर सिंह ने कैसे तय किया और आखिर इसमें उसका सहयोग किसने किया। बताते चले कि अब संजय सिंह जो कि अभी फरार है, कहीं भी उसकी तस्वीरें नहीं हैं, आखिर उसे पुलिस कैसे ढूंढेगी। परिवार वालों का दावा है कि संजय सिंह नाम का कोई शख्स है ही नहीं। संजय सिंह की अगर तलाश करें इंटरनेट पर भी तो किसी भी संजय सिंह का जिक्र नहीं होता है। ऐसे में वो कौन सी तस्वीर है, वो कौन सा इंसान है संजय सिंह जो छुपने की कोशिश कर रहा है, और आखिर वो है भी या फिर नहीं, ये भी काफ़ी, अ, हैरानी की बात है, काफ़ी रहस्यमयी है। और सबसे ज़्यादा रहस्यमयी ये है कि जब समर सिंह अपना हुलिया बदल सकता है तो ऐसे में आखिर संजय सिंह को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस को कैसे पैतरे आजमाने पड़ेंगे, क्योंकि हो सकता है कि संजय सिंह ने भी अपना हुलिया बदला हो। अब देखना यह है कि आखिर संजय सिंह को पुलिस कैसे गिरफ्तार कर रही है, क्योंकि अब दिल्ली से लेकर के नोएडा और मुंबई हो चाहे पटना हो, तमाम जगहों पर दबिशें शुरू कर दी गई हैं, क्योंकि लगातार जो, अ, संजय सिंह की तलाश है वो जारी है। धमकी देने की बात जो, अ, की जा रही थी, संजय सिंह ने धमकी दी है, अब उसे गिरफ्तार करने के लिए पुलिस हर संभव प्रयास कर रही है। जब तक ये केस योगी आदित्यनाथ को, अ, के पास जाता है उससे पहले ही पुलिस चाह-, अ, चाहती है कि तमाम जो सबूत है वो इकट्ठा कर लिया जाए। देखना ये होगा कि संजय सिंह की आखिर कैसे पहचान होती है। अभी के लिए इतना ही, देखते रहे next9life।